तो ये है friends T eight hundred ultra smart watch और आज के इस वीडियो में इसकी साउंड प्रॉब्लम के बारे में हम बात करने वाले हैं। कई लोगों का ये पूछना है फ्रेंड्स कि जब हम इसको फोन से कनेक्ट कर लेते हैं तो सारा जो फोन का साउंड है, जैसे हम यूट्यूब देख रहे हैं या फिर फेसबुक देख रहे हैं, तो सारा साउंड smartwatch में आने लगता है, तो उसको कैसे हटाएं, उसको कैसे बंद करें, ठीक है फ्रेंड्स। या फिर आप कॉल करते हैं तो कॉल का भी साउंड यहाँ पे आने लग जाता है। हालांकि इसमें आपको माइक मिल जाता है बात करने के लिए, लेकिन अगर आप कंफर्टेबल नहीं है इससे बात करने के लिए तो फोन में भी साउंड ले सकते हैं, उसके बारे में भी इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों मेरा नाम है सतीश और आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। तो चलिए फ्रेंड्स इसको फोन से कनेक्ट करते हैं। हम यहाँ से ब्लूटूथ को ऑन कर लेते हैं। ऑन कर लेने के बाद फ्रेंड्स हमारा स्कैन यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा और देखिए यहाँ पे सर्च में आ गया है T eight hundred ultra smart watch. हो सकता है आपके यहाँ दो सर्च में आ रहा हो, एक ऐप से कनेक्ट होता है और दूसरा आपके फोन से डायरेक्टली कनेक्ट हो जाता है। यहाँ पे आपको हेडफोन का सिंबल भी देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। इस पे आपको क्लिक करना है डायरेक्टली कनेक्ट करने के लिए, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद आप आसानी से इसकी साउंड को भी चेक कर सकते हैं कि आप साउंड फुल है कि नहीं है। तो देखिए यहाँ पे पेयर का ऑप्शन आ गया है, तो पेयरिंग कर लेते हैं हम, ठीक है। अब देखिए हमारा यहाँ पे कनेक्ट हो गया है। कनेक्ट हो जाने के बाद सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप अपने smartwatch में साउंड को चेक करना चाहते हैं, घटाना बढ़ाना चाहते हैं, तो आपको क्या करना पड़ेगा, कॉल करना पड़ेगा। कहीं भी आप यहाँ पे कॉल कर सकते हैं, जैसे मैं वन टू थ्री पे कॉल करूँ यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो साउंड का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाता है, यहाँ से आप जो साउंड को है घटा बढ़ा सकते हैं, ठीक है। हालांकि आप जब आप अपने मोबाइल से बढ़ाएंगे वही साउंड यहाँ पे भी शो करता है। तो दोनों तरीके से आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं अपने हिसाब से। अगर आपका फ़ोन पॉकेट में है तो आप साउंड को घटा बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं कि हमारा जो साउंड है वो फुल है और इतना ही साउंड इसमें आता है। T eight hundred ultra smart watch friends sound की थोड़ा प्रॉब्लम है, थोड़ा कम साउंड आता है, इसका स्पीकर जो है अच्छा नहीं दिया गया है, ठीक है फ्रेंड्स। अब बात करते हैं कि हमारा जो यूट्यूब चलाते हैं या फिर फेसबुक चलाते हैं तो हमारा जो साउंड है यूट्यूब का या फिर फेसबुक का, सभी साउंड जो है smartwatch में आने लगता है, उसको कैसे ऑफ करना है। तो जैसे मैं यहाँ पे यूट्यूब को खोलता हूँ, शॉर्ट को मैं जैसे प्ले करता हूँ तो साउंड जो है आ रहा है, हमारे smartwatch में आ रहा है, फ़ोन में साउंड नहीं आ रहा है, ठीक है। तो इसके लिए हमको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको ब्लूटूथ को ऑन कर लेना है, अपने फ़ोन के ब्लूटूथ को यहाँ से ऑन कर लीजिएगा। ऑन करने के बाद फ्रेंड्स जहाँ आपका यहाँ पे connect for call and audio लिख रहा है उसके आगे सेटिंग का ऑप्शन यहाँ पे दिख जाएगा, ठीक है। तो इस पे आपको सिंपली क्लिक कर लेना है, यहाँ से क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे फ्रेंड्स आपको कॉल का और ऑडियो का ऑप्शन दिख जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमको ऑडियो को बंद करना है तो ऑडियो को ऑफ करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। जैसे हम ऑडियो को ऑफ करते हैं तो ये जो smartwatch है कॉल का सपोर्ट नहीं ले रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। इसमें वो फीचर नहीं दिया गया है, ये एक प्रॉब्लम है।
आपकी smartwatch की या फिर मेरी smartwatch की, जिसमें कॉल का सपोर्ट नहीं ले रहा है। जैसे हम ऑडियो को बंद किए अपने आप जो है कॉल का बंद हो गया, और ऑन करना चाहते हैं तो ऑन भी नहीं होता है ये, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम इसमें आपको फेस करना पड़ता है। अगर आप थोड़ा सा महंगा smartwatch लीजिएगा तो ये प्रॉब्लम नहीं आएगी, मैं इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। तो ये प्रॉब्लम इसमें आपको देखने के लिए मिलती है। अगर आप ऑडियो को बंद करते हैं तो आपके smartwatch में भी कॉल शो नहीं करेगा, इस बात को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप यहाँ से डायरेक्टली ब्लूटूथ को बंद कर दीजिएगा तो ऐप से भी कनेक्शन कट जाएगा और आपके smartwatch में जो व्हाट्सएप के नोटिफिकेशन आएंगे या फिर फेसबुक के नोटिफिकेशन आएंगे या फिर कोई मैसेज आएगा वो भी यहाँ से दिखेगा नहीं। तो आपके लिए बेटर ये रहेगा कि आप यहाँ से इसको बंद कीजिए, ठीक है। अगर आप जब ऑडियो लेना चाहते हैं तो इसको ऑन कर दीजिएगा तो कॉल वाला भी अपने आप ही यहाँ से कनेक्ट हो जाएगा और ऑन हो जाएगा, आपको कोई चिंता करने की इसमें बात नहीं है, ठीक है। अपने आप ये कनेक्ट हो जाता है और ऑन भी हो जाता है, यहाँ से आप देख सकते हैं अपने आप ऑन हो गया जैसे मैंने रिफ्रेश किया तो। अब फ्रेंड्स बात कर लेते हैं, एक और तरीका है अपने पास जिसमें आप कॉलिंग का यहाँ पे यूज कर पाएंगे, अपने फ़ोन में कॉल का ऑडियो सुन पाएंगे, ठीक है। अगर आप smartwatch में नहीं सुनना चाहते हैं तो सिंपल तरीका है, यहाँ पे आपको कॉल करना है किसी भी नंबर पे, रेंडमली आप कॉल कर सकते हैं या फिर कॉल आएगा तो आपका जो साउंड है आपके smartwatch में आएगा, ठीक है। लेकिन अगर आपके हाथ में फ़ोन है तो सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है और आपका साउंड यहाँ पे आने लग जाएगा, ठीक है।
आपन पीयूएन नंबर डाली।
तो ये सिंपल सा स्टेप है, जैसे यहाँ पे क्लिक करते हैं इसमें आ जाता है और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन में आ जाता है।
जानकारी।
लेकिन अगर यूट्यूब का वीडियो या फिर फेसबुक पे वीडियो देखते हैं उसका साउंड अगर अपने फ़ोन में लेना चाहते हैं तो आपको सेटिंग में जाके और ऑडियो का यहाँ से ऑप्शन बंद करना पड़ेगा, तभी आप जो है साउंड को अपने smartwatch से हटाकर अपने फ़ोन में ले सकते हैं, दूसरा कोई उपाय नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। तो अगर आप बाइक वाइक चला रहे हैं तो इसको ऑन करके रखिएगा। बाकी आपको यहाँ पे व्हाट्सएप का मैसेज या फिर फेसबुक का मैसेज नोटिफिकेशन आने में कोई दिक्कत नहीं होगी अगर आपने यहाँ से ब्लूटूथ को बंद नहीं किया है, यहाँ से बंद किया है तो, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं आप। कोई भी दिक्कत आ रही हो, कोई भी आपको परेशानी हो किसी भी smartwatch में, आप मेरे से कमेंट करके पूछ सकते हैं, आपका रिप्लाई जरूर करूंगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।